हाय फ्रेंड्स, आज का जो ये मेकअप है ये Rakshabandhan के लिए है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले मैं अपने फेस को मॉइस्चराइज़ कर रही हूँ। इसके लिए मैंने बहुत ही लाइट मॉइस्चराइज़र का यूज़ किया है। ये फेस में बिल्कुल अब्जॉर्ब हो जाएगा। मॉइस्चराइज़र को अच्छे से अप्लाई करने के बाद से मैं मेकअप प्राइमर का यूज़ कर रही हूँ। मेकअप प्राइमर का बेनिफिट ये होता है कि एक तो वो हमारे फेस को फ्लॉलेस मेकअप देता है, सेकंड मेकअप पूरा दिन टिका रहता है। प्राइमर के बाद से यहाँ जो थर्ड स्टेप है वो मैं आईब्रो फिल करने का कर रही हूँ। आईब्रोज़ को मैं छोटे छोटे स्ट्रोक्स में फिल करूँगी, इसे बिल्कुल नेचुरल लुक देता है और फ्रंट साइड पे बिल्कुल लाइटली।
अगर आपके पास आईब्रो फिलिंग पेंसिल ना हो तो आप उसकी जगह पे ब्लैक और ब्राउन आई शेडो को मिक्स करके अप्लाई कर सकते हैं। दिन के मेकअप के लिए वो भी बहुत ही अच्छा होता है। आईब्रो को फिल करने के बाद मैं इसे कंसीलर से सेट करूँगी। कंसीलर से सेट करने पे एक फ़ायदा ये होता है कि आपकी आईब्रोज़ अगर बाहर थोड़ी निकली भी होती है वो भी प्रॉपर अच्छी फिनिशिंग में आ जाती है। इसको कंसीलर लगाने के बाद मैं इसे एक स्पंज की हेल्प से धीरे धीरे टैप टैप करके अप्लाई करूँगी। कंसीलर लगाने के बाद कभी भी उसे छोड़े नहीं, उसे तुरंत ही किसी भी सेटिंग पाउडर से सेट कर ले, नहीं तो वो फिर क्रीज आ जाती है। यहाँ पे मैं कट क्रीज में एक टेप कट कर लिया है, उसे अपनी आईज़ पे मैंने लगा लिया है। एंड फ्रंट एरिया को मैं लाइट पिंक कलर से धीरे धीरे फिल कर रही हूँ। ये देखिए बिल्कुल कट क्रीज की तरह ही हो जाएगा। लास्ट में भी सेम एक टेप मैंने अपनी आंखों के साइड में लगा लिया है और उससे एक सिंपल आईलाइनर की तरह मैंने अप्लाई किया है। बीच के एरिया में मैं गोल्डन कलर का शिमरी आई शेडो अप्लाई कर रही हूँ। एक्चुअली जो मेरा ड्रेस है वो पिंक और गोल्डन मिक्स है, इसलिए ये eye makeup golden and pink का है। अगर आपकी जो भी ड्रेस है आप उससे मिक्स करता हुआ कोई भी कलर अपने आईज़ पे अप्लाई कर सकते हैं। ये मेरी दोनों आईज़ कंप्लीट हो चुकी है। इसमें एक्चुअली एक स्टेप कट हो गया था। मैंने अपनी आईज़ के ऊपर वाइट आईलाइनर भी लगाया था, वो एक्चुअली मिस हो गया है मुझसे। आईज़ को कंप्लीट करने के बाद से मैं यहाँ फाउंडेशन अप्लाई कर रही हूँ।
फाउंडेशन को मैंने डॉट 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 पूरे फेस पे कर लिया था और फर्स्ट मैंने पहले इसे ब्रश से अप्लाई किया है। अपने पूरे फेस पे इसे ब्रश के हेल्प से अच्छे से स्प्रेड कर लिया है। ब्रश से लगाने के बाद आप बाद में जब स्पंज का यूज़ करते हैं तो उसकी फिनिशिंग बहुत ही अच्छी आती है और नेचुरल लुक देता है। ब्रश से अप्लाई करने के बाद से मैंने यहाँ मेकअप फिक्सर का यूज़ किया। देन अब मैं स्पंज से इसे टैप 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 करके अप्लाई कर रही हूँ। अब मैंने यहाँ पे कंसीलर का यूज़ किया है। कंसीलर मैं अपने उन एरियाज़ में लगा रही हूँ जिन एरियाज़ को मुझे हाईलाइट करने हैं और अपने डार्क सर्कल्स को कवर करने के लिए मैं लगा रही हूँ। मैंने यहाँ पे अपनी अंडर आइज़ पे, नोज़ पे, माउथ, चीक एंड फॉरहेड पे लगा लिया है। देन इसके साथ ही मैं यहाँ contour stick का इस्तेमाल कर रही हूँ अपने चिक बोन्स को उभारने के लिए। इसे भी मैंने सेम जिन एरियाज़ के बोन्स को मुझे उभारने में उस एरियाज़ में लगा रही हूँ, जैसे कि मेरे चिक बोन्स, फॉरहेड एंड मेरी एक्चुअली मैं थोड़ी हेल्दी हो गई हूँ तो मेरी डबल चिन भी आ गई है, तो अपनी चिन को भी उभारने के लिए मैं कर रही हूँ। अब मैं इसे इसी स्पंज की हेल्प से धीरे धीरे टैप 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 करके मैं इसे अपने पूरे फेस पे अच्छे से अप्लाई कर लूँगी।
ये जो मैंने आई लुक क्रिएट किया है ये बहुत ही easy and glamorous eye makeup है। आप इसे चाहें तो किसी भी पार्टी फंक्शंस या बर्थडे पार्टी के लिए क्रिएट कर सकते हैं। ये बहुत ही ग्लैमरस लुक देता है। यहाँ पे मैंने कंसीलर अपना सेट कर लिया है। अब इसको मैं सेट करने के लिए प्रेस पाउडर का इस्तेमाल कर रही हूँ। इसे मैं अपने उन एरियाज़ पे लगाऊंगी जिन एरियाज़ से मैंने कंसीलर लगाया था। हमेशा याद रखिएगा कि आप जिन एरियाज़ पे कंसीलर लगाते हैं वहाँ पे अपनी फेस के मैचिंग या लाइट कलर का ही प्रेस पाउडर का इस्तेमाल करें, और जिन एरियाज़ को आपने कंटूर स्टिक यूज़ किया है वहाँ पे आप कंटूर पाउडर का इस्तेमाल करें। इससे आपका जो कंटूर स्टिक की जो फिनिशिंग है वो बिल्कुल भी फेड नहीं होती। अब यहाँ पे मैं अपने कंटूर स्टिक में जहाँ इस्तेमाल किया था वहाँ पे मैं कंटूर पाउडर का इस्तेमाल कर रही हूँ उसे सेट करने के लिए। देन इसके बाद मैं ब्लश का इस्तेमाल कर रही हूँ। दिन का टाइम है इसलिए मैं थोड़ा सा लाइट कलर यूज़ कर रही हूँ, अपने चिक्स पे लगा रही हूँ। इसे मैं अपने दोनों चिक्स पे अच्छे से लगा लूँगी। अगर आपको ब्लश लगाने में कंफ्यूजन होती है तो आप हल्का सा स्माइल करिए और जो चिक्स आपके उभर जाते हैं बस इन्हें आप अच्छे से हल्का हल्का फिल कर लीजिए। गर्मी का टाइम है इसलिए मैंने यहाँ पे लिक्विड हाइलाइटर का यूज़ किया है। इसे भी मैं अपने जिन एरियाज़ को मुझे हाईलाइट करने हैं मैं उन एरियाज़ पे डॉटेड कर लिया है और इसे धीरे धीरे उंगली उंगली की हेल्प से टैप टैप करते हुए मैं इसे फिनिशिंग दे दूँगी। अगर आपको हाइलाइटर, ब्लश या कंटूर लगाने के बाद लगता है कि आपके चेहरे पे वो अच्छे से मिक्स नहीं हुए हैं तो एक सिंपल सा ट्रिक है, आप अपना प्रेस पाउडर लीजिए या लूज़ पाउडर, उसमें आप अपना पाउडर ब्रश डालिए और उसे अपने धीरे धीरे अपने पूरे फेस पे अच्छे से अप्लाई कर लीजिए। इससे आपका जो भी आप प्रोडक्ट यूज़ करते हैं वो आपस में अच्छे से मिक्स हो जाते हैं। मैंने अपनी लोअर लैशेज़ को अभी कंप्लीट नहीं किया था तो मैं इसे सेम अपनी पिंक कलर जो मैंने लिया था मैं उसी पिंक कलर से अपनी हाफ आइज़ को फिल करूँगी। पूरी आइज़ को नहीं फिल करूँगी, हाफ आइज़ को फिल फिल करूँगी। देन सेम फिर जो बाकी हाफ आइज़ है उनको मैं गोल्डन कलर से फिल कर रही हूँ, गोल्डन शिमर से। इससे बहुत ही प्यारा लुक आता है, सीरियसली आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, ये बहुत प्यारा लुक है। देन अपने मेरे जो आईब्रोज़ के बोन्स हैं इनको उभारने के लिए मैंने यहाँ हाइलाइटर का यूज़ किया है। अब मैं सेम पिंक कलर का ही लिपस्टिक यूज़ कर ली हूँ। देन मेरा जो लास्ट स्टेप था वो मस्कारा का था, वो मैं भूल गई थी। अब यहाँ मैंने मस्कारा अपना अप्लाई अप्लाई कर लिया।
और ये मेरा ऑल ओवर लुक है जो मैंने इस बार रक्षाबंधन के लिए क्रिएट किया था। आप लोगों को कैसा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और ऐसे और वीडियोस आपके पास सबसे पहले पहुंचे इसके लिए आप बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। So thank you and bye bye.